2021 में यूके में रहने वाले 12 साल के रैली मॉरिसन को यह जानना था कि क्या मैग्नेट्स यानी चुंबक अलग अलग समय पर निकला जाए तो क्या वो चिपक कर बाहर निकलेगा। उसने एक के बाद एक चौपन चुंबकीय बॉल्स निकल लिए। चार दिन बीत गए और एक भी चुंबक बाहर नहीं निकला। उसे तुरंत हॉस्पिटल में ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने छह घंटों तक इमरजेंसी सर्जरी करी और उसके बाद पेट में फंसे चुंबक को बाहर निकाला गया। नंबर टू, उन्नीस में अमेरिका के टेनेसी में एक औरत के रेप केस में कुछ लोगों को उम्र कैद की सजा हुई। उसमें लॉरेंस मैककिनी नामक एक बाईस साल के व्यक्ति भी शामिल थे। 2008 में यानी इकतीस साल बाद ये पता चला कि लॉरेंस दरअसल बेकसूर है। इसके बाद वहाँ की सरकार ने उन्हें पचहत्तर डॉलर यानी पाँच हजार पाँच सौ रूपए देकर बाहर की दुनिया में छोड़ दिया। वो कई महीनों तक एक ऐसी दुनिया में घूमते रहे जिसको उन्होंने इकतीस साल पहले देखा था। नंबर तीन, 2007 में यूके में रहने वाली एमी डेलामुरा को समुद्र के पास जाने से बैन लगा दिया गया। दरअसल एमी अपने आप को समुद्र में डुबा कर मारना चाहती थी और उसके लिए वो पचास बार से ज्यादा कोशिश कर चुकी है, लेकिन बैन इसलिए नहीं किया गया कि वो मरना चाहती है, इसलिए किया गया कि वो बार बार पानी में डूबकर मदद की गुहार लगाने लग जाती है, जिससे इमरजेंसी टीम को उसे बचाना ही पड़ता है। और अब तक सरकार सात करोड़ से ज्यादा रुपए इसको बचाने में खर्चा कर चुकी है।